So hey guys, welcome to Study Skill Success. Then एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है N T A Abhyas question series के हमारे इस सेशन में। तो आज हम इलेवन सेशन करने वाले हैं। कल हमारा सेशन नहीं हुआ था because Sunday था, तो संडे को हम ऑफ रखते हैं। एंड आज हम इलेवन सेशन कर रहे हैं जिसमें हम बायो के ट्वेंटी क्वेश्चंस करने वाले हैं जो कि Hindi and English both languages में रहेंगे। तो आप किसी भी मीडियम के अगर स्टूडेंट हो तो परेशानी आपको नहीं होगी, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज के हमारे इस सेशन को और देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। Then guys, आज का हमारा पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है कि कौन सा अंग आकार में अंडाकार होता है जिसमें एक सघन आवरण होता है और शरीर की तुलना में दो से एक दशमलव पाँच डिग्री सेंटीग्रेड कम तापमान वाले अतिरिक्त उदर कोष्ठ में स्थित होता है। Which organ is oval in shape, has a dense covering and lies in extra abdominal pouch having two two to one point five degree centigrade lower temperature than the body? Ovary, eyeball, testis या फिर एपिडेमिस यानी कि अधिवृक्षण। तो गाइस इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा टेस्टिस यानी कि वृक्षण। तो वृक्षण जिसे अंडकोश भी हम कहते हैं। तो नर जनन तंत्र में दो अंडाकार हो, अंग होते हैं, वे त्वचा की एक थैली में निहित होते हैं जिसे जो वृक्षण कोश है वो कहा जाता है, ठीक है। जो त्वचा की एक थैली होती है उसमें पाए जाते हैं, निहित मतलब उसमें पाए जाते हैं, जिसे वृक्षण कोश कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर टेस्टिस होगा यानी कि वृक्षण होगा। एंड गाइज इसका अगर आपको पी डी एफ चाहिए तो आप Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा जो कि study skill success नाम से मिलेगा। यहाँ पर सक्सेस हट गया है, स्टडी स्किल स्टडी स्किल लिखा है ओनली, तो study skill success सर्च कीजिएगा, आपको मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि वर्गीकी इकाई संघ का उपयोग केवल जंतुओं के वर्गीकरण में किया जाता है। पादपों के वर्गीकरण में एक संघ के समतुल्य कौन सा पद है? The taxonomic unit xylem is used in the classification of animals only. Which term is equivalent to a xylem in the classification of plants? वर्ग, गण, विभाग या फिर कुल, ऑर्डर, क्लास, डिवीजन या फिर फैमिली। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि डिवीजन। डिवीजन जो है बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है गाइस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, जेल विद्युत कण संचालन का उपयोग किसके लिए किया जाता है? Gel electrophoresis is used for A, B, C या फिर डी। तो इसका जो राइट आंसर होगा गाइस ऑप्शन नंबर डी होगा, separation of D N A fragments according to their size. उनके आकार के अनुसार डी एन ए खंडों के पृथक्करण के लिए जो है वो इसका यूज किया जाता है जेल विद्युत कण संचालन का, यानी कि जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस का। ठीक है गाइस, ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से गलत कथन का चयन कीजिए। तो आपको इनकरेक्ट स्टेटमेंट को चूज करना है कि इनमें से कौन सी होगी।
जो ऑप्शन नंबर डी में आपको दिया गया है कि संक्रमण सूत्र जीवाणु को जाइलम और फ्लोएम तक ले जाता है, यानी कि infection thread carries the bacteria to xylem and phloem, तो ये बिल्कुल गलत हो जाएगा। जो मूल ग्रंथि का निर्माण होता है उसके दौरान जो संक्रमण सूत्र होता है, जो संक्रमण सूत्र होता है, इन्फेक्शन थ्रेड जो होता है, वो जीवाणु को मूल के वलकूट में लेके जाता है, ना कि जाइलम और फ्लोएम में लेके जाता है। तो डी हमारा यहाँ पर बिल्कुल गलत हो जाएगा और वहीं से वे मूल के वलकूट में निर्माण की शुरुआत करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। जब एक जीन की सक्रियता को एक गैर अलील जीन की सक्रियता से दबा दिया जाता है तब इसे किस रूप में जाना जाता है? When the activity of one gene is suppressed by the activity of a non-allelic gene, it is known as। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, प्रबल, यानी कि एपिस्टेटिस। एपिस्टेटिस जो है बिल्कुल इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न, इंडिगोफेरा, सस्बेनिया, ल्यूपिन और चने जैसे पौधे क्या होते हैं ये आपको बताना है। ये पौधे क्या दर्शाते हैं? Plant plants like Indigofera, Sesbania, lupin and gram क्या शो करते हैं ये आपको बताना है। सबसे पहले तो ये जो सारे आपको पौधे दिए गए हैं, ये जो सारे जो आपको प्लांट्स दिए गए हैं वो फेबेसी कुल से संबंधित है। ठीक है, फेबेसी फैमिली से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ए एंड बी। ए में आपको दिया गया है शो जाइगोमॉर्फिक फ्लावर्स, यानी कि जो एक व्यास सम्मित पुष्प है वो दर्शाते हैं और ये सारे के सारे फेबेसी कुल से संबंधित हैं। ठीक है, तो ए और बी दोनों हमारे इसके राइट ऑप्शन हो जाएंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन, टेरिडोफाइट में बीजाणु क्या उत्पन्न करने के लिए अंकुरित होते हैं? In pteridophyte spores germinated germinate to produce prothallus, बीजाणुधानी, बीजाणु उद्भिद या फिर जुग्मज। तो क्या करते हैं? प्रो प्रोथेलस। प्रोथेलस जो है बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से गलत मिलान को चूज कीजिए। आपको इनकरेक्ट इनकरेक्ट मैच को चूज करना है।
तो आपको जो फोर नंबर दिया गया है आर्कोबैक्टीरिया के सामने साइनोबैक्टीरिया, वो बिल्कुल ही गलत होगा। जो आद्य जीवाणु होते हैं, ठीक है, जो आर्को जो बैक्टीरिया होते हैं वे विशेष होते हैं, वो स्पेशल होते हैं। स्पेशल क्यों होते हैं? क्योंकि वो सबसे कठोर आवासों में पाए जाते हैं। कठोर कैसे? जो अत्यंत लवणीय क्षेत्र होते हैं, जैसे कि हेलोफी, गर्म झरने हो गए, और जो कच्छ के क्षेत्र होते हैं, मैथोनिज मैथोनिजन जो होते हैं, उनमें ये रहते हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न। अधिकांश आवृतबीजी के विकासशील बीजांड में गुरु बीजाणु मातृ कोशिका बीजांडकाय के भीतर स्थित होती है। In the developing ovule of the most of the angiosperm, megaspore mother cell is situated within the nucleus. A, B, C या फिर डी। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट होगा, बीजांड द्वार की ओर, टुवर्ड्स the micropyle micropyle. अगला प्रश्न, अस्थिल अंतःफल भित्ति किसमें उपस्थित होती है? Stony endocarp is present in berry, drupe, pod या फिर पोम। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट होगा, ड्रूप। आम आम और नारियल के जो फल होते हैं उनको एक ड्रूप के रूप में जाना जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न, लीची में तीसरा अध्यावरण जो बीजांड के आधार पर बीजांडवृत्त से विकसित होता है वह है। In litchi the third integument which develops from the funicle at the base of the ovule is मांसल, बीज कवच, प्रचंद, मांसाकुर, बीज चौल। तो लीची में तो तीसरा अध्यावरण पाया जाता है वो बीजांडवृत्त के आधार पर होता है, बीजांडवृत्त के आधार पर विकसित होता है और मोटा और गुद्देदार होता है थोड़ा, और वो जो मोटा और जो खुद्देदार होता है वही इसका जो खाद्य भाग होता है उसका निर्माण करते हैं, और उसे इसे जो है वो बीचोल यानी कि अरिल के नाम से जाना जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से ग्लाइकोलिसिस की प्रक्रिया में होने वाली एकमात्र ऑक्सीकरण अभिक्रिया के लिए आवश्यक क्रियाधार की पहचान कीजिए। Among the following identify the sub identify the substrate required for the only oxidative reaction that occurs in the process of glycolysis.
तो इसका right option option number B होगा, ग्लिसरीहाइड थ्री फॉस्फेट। चलिए अगला प्रश्न, एक वर्णांध पुरुष एक्स वाई एक महिला से विवाह करता है जो हीमोफीलिया एक्स एक्स एच के लिए वाहक है। निम्नलिखित में से कौन सा उनकी संततियों के लिए सत्य है? बताइए। तो इन सब के बेसिस पे जो ऑप्शंस बनेंगे ना, तो वो कुछ इस प्रकार से बनेंगे। अगर पुत्र होता है तो संभावना कुछ इस प्रकार से होगी, एक्स वाई और एक्स एच वाई, ठीक है। अगर पुत्री होती है तो संभावना कुछ इस प्रकार से होगी, ठीक है। तो इस प्रकार से अगर होता है तो पच्चीस परसेंट पॉसिबिलिटीज़ ये है कि मादा जो संततियां हैं वो हीमोफीलिया और वर्णांधता दोनों के लिए जीन वहन करती है, यानी कि जो ऑप्शन नंबर ए दिया गया है। ऑप्शन नंबर बी भी उसी प्रकार से रिप्रेजेंट करेगा, ऑप्शन नंबर सी भी। तो इस प्रकार से इसका जो ऑप्शन राइट होगा वो ऑल ऑफ these होगा। ऑल ऑफ these जो है इसका बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न, अंकगणितीय वृद्धि के उदाहरण है। तो कौन से उदाहरण है? मूल दीर्घीकरण, रूट एलोग्नेश एलोंगेशन जो है बिल्कुल इसका राइट ऑप्शन होगा। अगला प्रश्न, जब समान आवश्यकताओं के अनुकूलन के कारण विभिन्न संरचनाओं को एक ही दिशा में विकसित किया जाता है तो इसे क्या कहा जाता है? When the different structures evolve in the same direction due to adaptation to similar needs, it is then referred to as, तो इसे बोलेंगे एनालॉजी, यानी कि सादृश्य। सादृश्य या फिर समरूप संरचनाएं जो होती हैं, स्ट्रक्चर्स जो होते हैं वो वो होते हैं तो दो जीवों के बीच एक नए जो सामान्य पूर्वज होते हैं उसको इंगित नहीं करती हैं। नेक्स्ट, एक मानव नर में एक कायिक कोशिका डैश में होता है। A somatic cell in a human male contains dash. तो डैश की जगह पर क्या आएगा आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर डी राइट होगा कि प्रत्येक लक्षण के लिए केवल एक लिंग सहलग्न gene, only the sex linked gene for each character.
मानव नर में चौवालीस अलिंग गुणसूत्र होते हैं और एक जोड़ी लिंग गुणसूत्र होता है जिसमें कि एक्स और एक वाई गुणसूत्र होता है। और एक्स और वाई गुणसूत्र पर जो जीन स्थित होता है उसे लिंग सहलंगन जीन कहा जाता है। चलिए, थुरियोसाइड इज कीटनाशी, कवकनाशी, प्रतिजैविक या फिर खरपतवारनाशी। जो थुरियोसाइड जो होता है वो कई कीटों के लिए विषाक्त होता है और ये जो जीवाणु और ये जो होता है वो जीवाणु बेसिलस जो थुरिनजिएंसिस होता है उसके द्वारा निर्मित होता है। बेसिलस थुरिनजिएंसिस इसके द्वारा इसका निर्माण किया जाता है। तो थुरियोसाइड जो है वो इंसेक्टिसाइड है यानी कि कीटनाशी है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण मोलास्का के लिए अद्वितीय है? Which of the following character is unique to Mollusca? Canal system, mantle cavity, कूट प्रगुहिका यानी कि सियोडोकोइलम या फिर कॉलर सेल्स। तो जो ऑप्शन नंबर बी जो दिया गया है मंटली कैविटी, ये बिल्कुल राइट होगा। चलिए आज का अपना सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, ड्रोसोफिला की लार ग्रंथि में पाए जाने वाले गुणसूत्र डैश होते हैं। Chromosomes found in the salivary gland of Drosophila is. तो पॉलीटीन क्रोमोसोम यानी कि बहुपुटीय गुणसूत्र जो है बिल्कुल इसका राइट आंसर होगा। और ये बहुपुटीय जो गुणसूत्र है पॉलीटीन क्रोमोसोम जो है उनको लार ग्रंथि गुणसूत्र के रूप में भी जाना जाता है। और इनकी जो खोज की गई थी वो जो काइरोनोमस कीट है उनकी लार ग्रंथि में की गई थी। और बाद में बहुत सारे कीट और भी आ गए जैसे कि ड्रोसोफिला हो गया, उसकी लार ग्रंथि में भी इसकी खोज हो गई थी। चलिए लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे उचित रूप से परिभाषित है ये आपको बताना है। लेंथी क्वेश्चन है तो थोड़ा टाइम लीजिएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट होगा। बोला गया है परभक्षी एक ऐसा जीव है जो भोजन के लिए अन्य जीव को पकड़ता है और मार देता है। Predator is an organism that catch and kill other organism for food. ठीक है, तो सी इसका बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। ये था आज का सेशन, उम्मीद करता हूँ सेशन आपको काफ़ी हद तक पसंद आया होगा। ऐसे ही सेशंस आपको डेली मिलने वाले हैं इस चैनल पर, तो चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, because ये जो क्वेश्चंस है वो आपके आने वाले neet twenty one के एग्जामिनेशंस के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। Then खत्म करते हैं आज के सेशन को। आउट ऑफ ट्वेंटी आपका स्कोर क्या रहा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.